deled प्रशिक्षुओं का परिणाम 10 जनवरी तक घोषित करने के लिए सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने डायट के प्राचार्यों से मूल्यांकन के बाद सेमेस्टर के जो परीक्षाओं का परिणाम है, वो कहा है कि मतलब डिक्लेयर होगा, यानी कि कोरोना संक्रमण के दौरान आनन फानन में हुई पूरी डीएलएड बीटीसी की सेमेस्टर परीक्षाओं के उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन का काम तेज़ी से चल रहा है, यानी 20 तारीख तक जो लास्ट डेट थी तो उस हिसाब से कहा गया है कि 10 जनवरी तक हर हाल में परिणाम घोषित कर दिया जाए। जो डीएलएड 3rd semester के बच्चों बच्चे थे वो लगातार दबाव बनाए हुए हैं। 3rd semester के बच्चे की परिणाम जल्दी से जल्दी घोषित किया जाए, तो वो सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर लगातार दबाव बना रहे हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं जो सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल चतुर्भूषण चतुर्वेदी की ओर से कराया गया प्रदेश के सभी डायट प्राचार्यों के बारे में इस, इस बारे में निर्देश दिया गया है कि मूल्यांकन के दौरान सुचितता बरती जाए। साथ ही बताया गया है कि डीएलएड के विभिन्न सत्रों की परीक्षाओं में शामिल साढ़े चार लाख से अधिक स्टूडेंट परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से डायट प्राचार्यों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि डीएलएड 2017 और 2018-19 सत्र के तीसरे सेमेस्टर के पचासी हज़ार प्रशिक्षुओं का परिणाम सबसे पहले 31 दिसंबर तक घोषित किया जाए। यानी कि देखिए यहाँ पे कहा गया 31 दिसंबर तक डीएलएड 3rd semester का परिणाम घोषित किया जाएगा। जनवरी में डीएलएड चतुर्थ सेमेस्टर के रिजल्ट को पहले घोषित करने की तैयारी है, यानी 31 दिसंबर तक डीएलएड 3rd semester का रिजल्ट आ जाएगा। इसके बाद जो है जनवरी में 4th semester का रिजल्ट घोषित होगा। इसके बाद डीएलएड के पहले सेमेस्टर के अड़तालीस हज़ार प्रशिक्षुओं का परिणाम जारी किया जाए, यानी कि जो उन्होंने सेकंड सेमेस्टर के परिणाम सेकंड सेमेस्टर में परीक्षा दी है। डीएलएड सबसे अधिक 2.50 लाख परीक्षार्थी, दूसरे सेमेस्टर में लगभग दो लाख पचास हज़ार परीक्षार्थी हैं सेमेस्टर में। इसके साथ चौथे सेमेस्टर में लगभग एक लाख परीक्षार्थी हैं। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से बताया गया है कि इन सभी परिणाम हर हाल में 10 जनवरी तक जारी हो जाएं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर जरूर कीजिए। अगर आप डीएलएड बीटीसी से रिलेटेड कोई भी जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर बने रहें, और अगर आप हमारे वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे देखिए तीसरे सेमेस्टर के अभ्यर्थी चौथे सेमेस्टर की परीक्षा में शामिल होने के लिए जल्द से जल्द दबाव बना रहे हैं, यानी कि वो सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी के ऊपर लगातार दबाव बना रहे हैं कि हमारा परिणाम जल्दी से जल्दी घोषित किया जाए। और उनका परिणाम जो है वो देखिए यहाँ पे बताया भी गया है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने कहा है कि 31 दिसंबर तक 3rd semester का रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।